हेलो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको 5 टिफ्स देने वाला हूँ जिसकी मदद से आप लोग Google Adsense का अप्रूबल कुईकली ले सकते हैं जानने के लिए दोस्तों इस वीडियो को सुरू से लेकर आकड़ी तक जरूर देखें तो चलिए दोस्तों वीडियो सुरू करते हैं मेरा नाम है इसराइल और आप देख रहे हैं टेकनलोजेटिव इसराइल वीडियो में आगे बरने से पहले मैं आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को जरूर लाइक करें और हो सके तो हमारे चैनल को भी सस्क्राइब कर लें तो चलिए जान लेते हैं कि प्रस्टनली मैं कौन सा प्रोसेस को फॉलो करता हूँ जिसकी मदश से मुझे गूगल एटसंस का अप्रूबल कुईकली मिल जाता है तो सबसे पहला जो मैं काम करता हूँ वो मैं टॉप लेवल डोमेन को ही बाइ करता हूँ और टॉप लेवल डोमेन को ही मैं यूज करता हूँ इसलिए दोस्तों मुझे गूगल एटसंस का अप्रूबल जल्दी मिलता है टॉप लेवल डॉमेन में बहुत सारा डॉमेन आता है जैसे .com.in.org.info.net इस तरह का डॉमेन जो है वो टॉप लेवल डॉमेन होता है अगर आप लोग इसे यूज करते हैं तो आपको भी Google AdSense का अप्रूबल लेने में किसी भी तरह का पड़ेशानी नहीं होगा दूसरा प्रोसेस होता है दोस्तों आपके वेबसाइट का टेंपलेट काफी लोग मुझे यहाँ पर कॉमेंट करके पूछते हैं कि इसराहिल भाई आपके वेबसाइट के ओपर कौन सा टेंपलेट है उसका लिंक कहा है मुझे चाहिए तो इस वीडियो के डिस्किप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा आप लोग डायेटली उसे फोलो करके डाउनलोड कर सकते हैं अब चलिए मैं बता देता हूँ कि टेंपलेट में आपको किस तरह का टेंपलेट आपको यूज करना है टेंपलेट होना चाहिए SEO फ्रैंकली और वो एड्सेंस को सपोर्ट करे अगर आप लोग इस तरह के टेंपलेट को यूज करते हैं तो आपको गूगल एड्सेंस का अप्रूबल लेने में किसी भी तरह का परज़ानी का सामना नहीं करना पड़ेगा अब तीसरा प्रोसेस दोस्तों आप लोगों को ये करना है कि टेंपलेट को अच्छी तरीके से कस्टमाइज करना है और अपने वेबसाइट के ओपर फाल्टू की गैजट वगेरे को नहीं लगाना है वेबसाइट को हमेशा आपको साप सुतरा रखना है और चौन्था प्रोसेस दोस्तों ये होता है कि आप अपने वेबसाइट के ओपर यूनिक पोस्ट पब्लिस करें किसी का भी कॉपी नहीं करें अगर आप लोगों का नया नया वेबसाइट है आप लोग चाते हैं कि गूगल एडसेंस का अप्रोबल हो जाए तो आप लोगों को थोड़ा सा महनत करना होगा 10 से 15 पोस्ट आपको यूनिक वहाँ पे पब्लिस करना होगा सबसे पहला दोस्त कि आपके वेबसाइट की भी रैंकिंग कम होगी अगर आपको गूगल एडसेंस का अप्रोबल मिल भी जाता है तो भी दोस्तों आप लोग उस वेबसाइट से अर्निंग नहीं कर सकेंगे तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है कि आपको अपने वेबसाइट की ओपर यू लैब को भी आप लोग यूज करके अपना इमेज बना सकते हैं 10-15 पोस्थ आपको गूगल एडसेंस का अप्रोबल लेने के लिए अपने वेबसाइट के ओपर प्ब्लिश करना होगा अगर आप लोग कर लेते हैं तो आपके वेबसाइट को गूगल एडसेंस का का होना चाहिए तो मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आप लोग गूगल एड्संस का कुईकली अप्रूबल लेना चाहते हैं तो आप अपने वेबसाइट के पोस्ट में कम से कम 500-700 वर्ड का ही यूज करें अगर दोस्तों उससे कम का यूज करते हैं तो आ आप लोग अपने वेबसाइट के ओपर पोस्ट करें तो आप लोग अपने पोस्ट को अच्छी तरीके से कस्टमाइज करें अपने पोस्ट को अच्छी तरीके से यानि सजाएं और सब्टैटल का यूज करें हेडिंग का यूज करें मेन कीवर्ट को हाइलाइट करें बोल आजाएगा कि आपको Google Adsense का अप्रूबल मिल गया तो फाइनली दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने आपको बताया कि आप लोग किस तरह से कुईकली Google Adsense का अप्रूबल ले सकते हैं अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को जरूर लाइक करें और इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें थाइंक यो फूर वाचिंग